बात करते हैं mithun rashi की। जो mithun rashi के जातक हैं, आज आपको ध्यान रखना है कि किसी प्रकार के आर्गुमेंट या वाद विवाद या कंट्रोवर्सी में न फंसे, वाद विवाद से बचें। आपको मध्यम मार्ग अपनाना आपके लिए लाभप्रद सिद्ध होगा। यात्रा, तीर्थाटन इत्यादि हो सकता है। अगर आपकी यात्रा लंबी हो रही है तो उसमें आपको धन लाभ होने की भी संभावना बन रही है। आज आपकी जो दोस्ती होगी किसी बड़े डिप्लोमेट से होगी, ब्यूरोक्रेट से हो सकती है। राजनीतिज्ञों के लिए समय बहुत श्रेयस्कर चल रहा है। आज आपकी पदोन्नत होने की संभावना बन रही है। यदि आप कोई नया व्यापार करने की प्लान बना रहे हैं तो व्यापार आपके लिए लाभप्रद सिद्ध होगा। शुभ घटनाओं के घटने का योग बन रहा है। या तो घर बनवा सकते हैं, गाड़ी खरीद सकते हैं, या आपके घर में नए मेहमान के आगमन की संभावना बन रही है। आर्थिक निवेश सोच समझ करके करें, नहीं तो आपका पैसा डूब सकता है। आज आपके परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होने की संभावना बन रही है। सावधानी क्या बरतनी है? कोई भी काम सोच समझ करके करें, अचानक न करें, प्लानिंग करके करें, नहीं तो आपका चीजें डूब सकती है। आप उपाय क्या करना, तंत्रोक्त देवी सूक्तम का पाठ करें, गणेश जी को दुर्वा जरूर अर्पित करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है हरा, लक मीटर है नौ। हरे कृष्ण। बात अब आइए बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है 10 जुलाई 2024, दिन है बुधवार, चतुर्थी तिथि है, मघा नक्षत्र है, व्यतिपात योग है, विष्टिकरण है। सूर्योदय हो चुका है सवेरे पाँच बज के तीस मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को सात बज के इक्कीस मिनट पर, चंद्रोदय होगा सुबह नौ बज के बाईस मिनट पर, चंद्रास्त होगा शाम को सात बज के इक्कीस मिनट पर। आज चंद्रमा रहेगा सिंह राशि में। आज कोई भी शुभ मुहूर्त नहीं है कार्य करने के लिए, इसलिए कोई भी नया कार्य शुरुआत करने से बचें। और आज का राहु काल है दोपहर बारह बज के छब्बीस मिनट से लेकर के अपराह्न दो बज के दस मिनट तक रहेगा। उत्तर दिशा का दिशाशूल है। आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि चंद्रमा है सिंह राशि में, तो जो सिंह राशि के जातक हैं वह अपने को पूरी एनर्जी के साथ समर्पित भाव से कार्य करें। आज आपके जो बहुत सारे कार्य पेंडिंग है, रुका हुआ है पाइपलाइन में, सारे कार्य आपके संपन्न होंगे। सरकारी नौकरी मिल सकती है, उच्च पद प्राप्ति का योग बन रहा है। अपनी पूरी टास्क टारगेट ओरिएंटेड होकर के कार्य करने की जरूरत है। आज आपकी सफलता राह दिख रही है। दूसरी बात का ध्यान रखना है कि राहु काल में कोई भी कार्य न करें और आज नए कार्य शुरुआत करने के लिए शुभ मुहूर्त नहीं है। तो आज कोशिश करें कि कोई नई डील, कोई नया कार्य या स्टार्टअप इत्यादि न करें तो बेहतर है। यात्रा दिशाशूल में करने से परहेज करें। दिशाशूल में यात्रा करना शुभ नहीं माना जाता, लेकिन लगता है कि यात्रा अपरिहार्य है, करना ही करना है, तो आप क्या करें, पहले से पूर्व निर्धारित अगर आपकी यात्रा है तो आप क्या करें कि एक दिन पूर्व शुभ मुहूर्त में प्रस्थान निकाल के कार्य करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का महामंत्र है ओम बुंग बुधाय नमः, या अगर आप नहीं पढ़ पा रहे तो बोल दीजिए ओम बुधाय नमः।
अगर ये भी नहीं कर पाते हैं तो ओम गंग गणपतये नमः, इस तीन मंत्र का कोई भी एक मंत्र पढ़ सकते हैं, आपके लिए अच्छा रहेगा। यदि आपकी कुंडली में बुध ग्रह की स्थिति ठीक नहीं है, आपको प्रॉब्लम हो रही है, नमनेस है, शोल्डर पेन हो रहा है और तमाम तरह की लगता है कि परेशानी है, नर्वस सिस्टम आपका डाउन हो रहा है, लगता है परेशान है, ऐसे परिस्थिति में इस मंत्र का जप करें, आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। दूसरी बात के ध्यान रखना है कि अगर आप किसी प्रतियोगी परीक्षा में जा रहे हैं, आपको सफलता प्राप्त करने के लिए गणेश जी के मंत्रों का जप करते हुए और हरे रंग का एक रुमाल ले लीजिए, निकलिए, आपको बड़ी सफलता मिलेगी।